जिला कुल्लू के मुख्यालय के साथ लगती पीच की पहाड़ी से अब ढालपुर के लिए पैराग्लाइडिंग होनी शुरू हो गई है। वहीं इस पैराग्लाइडिंग का शुभारंभ सीपीएस ठाकुर के द्वारा किया गया। सीपीएस सुंदर ठाकुर ने कहा कि जिला कुल्लू में अब एक और साइट से पैराग्लाइडिंग की जाएगी और युवाओं को भी यहां पर रोजगार मिलेगा। इसके अलावा कुल्लू शहर में भी पर्यटकों की आवाजाही बढ़ेगी। सीपीएस सुंदर ठाकुर ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय दशहरा उत्सव के बाद यहां पर एक अंतर्राष्ट्रीय पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाएगा, जिसमें देश विदेश से आए पैराग्लाइडर भाग लेंगे। उन्होंने कहा कि ये पैराग्लाइडिंग साइट देश की उम्दा साइटों में से एक है। इससे जहां यहां के पर्यटन को पंख लगेंगे, वहीं यहां के युवाओं को भी रोजगार मिलेगा। वहीं कुल्लू को पर्यटन की दृष्टि से पूरी तरह से उभारा जा रहा है और हर क्षेत्र में हर सुविधा मुहैया करवाई जाएगी जो आधुनिक होगी। इसके अलावा मणिकर्ण घाटी के अलावा अलग घाटी सहित तमाम कुल्लू में पर्यटन को विकसित किया जा रहा है ताकि यहाँ के युवा रोजगार कमा सके।
ये बहुत ही अच्छा प्रयास जिला प्रशासन और सीपीएस सुंदर सिंह ठाकुर जी का, क्योंकि आज मैंने खुद अनुभव जो है इसका पैराग्लाइडिंग का लिया तो बहुत ही अच्छा पहला मेरा ये एक्सपीरियंस रहा और बहुत ही अच्छा यहाँ का खासकर जिला मुख्यालय का जो नज़ारा था वो बहुत खूबसूरत था। मन कर रहा था कि ऊपर हवा में ही उड़ते रहें, क्योंकि बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा और बहुत ही अच्छी साइट थी। स्टार्टिंग में जब हम उड़े उस टाइम थोड़ा सा मन में डर भी था, लेकिन उसके बाद जो है बखूबी जो पायलट ने लैंडिंग करवाई और बहुत ही अच्छा मेरा आज का अनुभव रहा। और आने वाले समय में मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट ये साइज साइट होने वाली है और उसके साथ साथ यहाँ जो है रोज़गार के जो साधन है वे बेरोज़गार युवाओं को मिलने वाले और सभी लोगों को इसका फ़ायदा मिलने वाला है। टैक्सी यूनियन हो चाहे यहाँ के स्थानीय जो व्यापारी है, उसके साथ साथ अन्य जैसे कारोबार में भी इससे इजाफा होने वाला है। और साथ ही जो कुल्लू घाटी में खासकर पीस पंचायत में जो मनमोहक पर्यटन स्थल है उसमें वहाँ भी जो पर्यटक पहुँचने वाले हैं और वहाँ भी जो है पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी वो विकसित होने वाला है। जी।
पीस से लेकर दशहरा मैदान कुल्लू, और ये ऐतिहासिक दशहरा मैदान है। दशहरे के अलावा ये जो रफ़ाए आम हमारा सभी के लिए ये इस्तेमाल के लिए ये मैदान उपलब्ध रहता है। ऐसे में ये हमारा एक ऐसा केंद्र बिंदु कुल्लू का है, कुल्लू ज़िले का है या हिमाचल का है या हिमाचल की संस्कृति संस्कृति का है। इसे पूरे साल अब पर्यटन के साथ जोड़ने के लिए ये हमारी यहाँ पे सरकार की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जी के आदेशानुसार इन्होंने यहाँ पे विंटर कार्निवल में जब वो आए थे मनाली में दो जनवरी को, तो उन्होंने कहा था कि पीस से ढालपुर की साइट को वहीं पे घोषणा उन्होंने की थी। आज पूरे स्टेट लेवल जो कमेटी से इसको अप्रूव करवा कर सारी एक्सपर्ट कमेटी जो हाई कोर्ट के निर्देशानुसार बनी थी, उससे सारी जो है औपचारिकताएं पूरी करके आज हमें खुशी है कि कुल्लू वासियों के लिए एक नया जो है यहाँ पे एक पर्यटन का जो यहाँ पे गतिविधि शुरू हुई है और इसके लिए मैं जहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी और पूरी सरकार का धन्यवाद करता हूँ यहाँ के प्रतिनिधि होने के नाते, और प्रशासन का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि इन्होंने बहुत कम समय में यहाँ पे डीसी महोदय है, डिस्ट्रिक्ट टूरिज्म ऑफिसर है जो अभी ऑफिशिएटिंग है, पूरे हमारे लोग हैं, नगर परिषद के लोग हैं, पैराग्लाइडिंग की यहाँ पे एसोसिएशन बनी है और ऐसे में जो हमारे माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट के लोग हैं, सभी ने मिलकर सारी औपचारिकताओं को पूरी करते हुए देवी देवताओं का आशीर्वाद रहा और आज बड़े साफ मौसम में लगभग 50 से ऊपर पैराग्लाइडर अभी ऊपर कतार में बैठे हैं। और मेरे ख्याल से ये जो ढालपुर में जो पैराग्लाइडिंग का ये जो हमारा जो गतिविधि रहेगी और या जो नई साइट है, ये मेरे ख्याल बहुत बेहतरीन साइटों में होगी। और इसको जो टेक ऑफ पॉइंट है ऊपर आज इसको वहाँ पे हरी झंडी इनको दिखाई गई, वहाँ पे उसको विकसित किया जाएगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, जो वहाँ पे एक तो वे साइड एम्यूनिटीज़ होगी, पार्किंग होगी और टेक ऑफ के लिए जो बेहतर से बेहतर जो सुविधा होगी वो यहाँ पे उपलब्ध रहेगी। ऐसे में मैं यहाँ के युवाओं को, यहाँ के आ, कुल्लू घाटी के हमारे सभी बुज़ुर्गों को, नौजवान साथियों को, माताओं बहनों को मैं बधाई देना चाहता हूँ और सरकार का और प्रशासन का धन्यवाद करता हूँ कि एक नई गतिविधि हमारे क्षेत्र में शुरू हुई है।